हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम republic day के मौके पर tri colour dhokla बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हम कोई भी food colour use नहीं करेंगे, बल्कि veggies को ही यूज़ करके इसे हेल्दी तरीके से बनाएंगे। आप veggies यूज़ नहीं करना चाहती हैं तो उसे इसके बिना भी बना सकती हैं। रेसिपी बिल्कुल सेम ही रहेगी। हमारा dhokla काफ़ी soft और tasty बनता है। चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक कप पालक लिया है, जिसे कि ब्लांच कर लिया है, जिसके लिए पालक को साफ़ करके उबलते हुए पानी में डाल दिया था और एक मिनट हो जाने पर उसे आइस चिल्ड पानी में डाल दिया। इससे पालक का कलर ग्रीन बना रहता है। अब हम दो छोटी गाजर लेंगे और एक छोटा सा टुकड़ा बीटरूट का लेंगे, उसे भी बॉईल करके पीस कर तैयार कर लेंगे, प्यूरी बनाकर रख लेंगे। अब हम इसका बेस तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कप सूजी ली है और उसे बोल में डाल दिया है। अब इसमें दो हरी मिर्च और दो इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे और उसे अच्छी तरह से कूट कर उसे इसके अंदर मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक काट कर भी डाल सकती हैं, लेकिन वो थोड़ा मुंह में आता है, इसीलिए अच्छी तरह से कूट कर डालेंगे तो अच्छा है। अब हम यहाँ पर आधा चम्मच नमक और आधा कप दही, जो कि रूम टेम्परेचर पर लिया है, उसे भी डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह बटर मिल्क भी ले सकती हैं। दही थोड़ा खट्टा हो तो अच्छा रहेगा। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। अब ये बैटर तैयार है। इसे ढककर 10 मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए छोड़ देंगे। अब 10 मिनट हो गए हैं। ये बैटर हमारा तैयार है। ये बैटर हम थोड़ा सा थिक ही रखेंगे और अब हम इसे तीन बोल्स में इक्वली डिवाइड करके डाल लेंगे। अब हम सबसे पहले फर्स्ट बोल को लेंगे और उसमें हमने जो पालक की प्यूरी तैयार की थी उसे थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे। पहले मैं दो स्पून डालकर देख रही हूँ और मिक्स करके चेक कर लेती हूँ। अभी भी बैटर काफ़ी थिक लग रहा है। मुझे लग रहा है इसमें सारी प्यूरी डल जाएगी। अब मैं बाकी बची हुई प्यूरी को भी इसमें डाल देती हूँ और अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसमें बहुत अच्छा ग्रीन कलर आ गया है। इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। बैटर तैयार है। अब इसमें हम इनो डालेंगे। मैंने यहाँ बॉटल वाला इनो लिया है, आप सैशे भी ले सकते हैं। और इसमें से वन थर्ड स्पून इनो का इसमें डाल देंगे और साथ में वन थर्ड टी स्पून ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये बैटर जो है वो थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाएगा, थोड़ा सा लाइट दिखने लगेगा। इसमें से थोड़े थोड़े बबल्स निकलते हुए दिखाई देंगे।
अब हम एक कंटेनर लेंगे और उसे ऑयल के साथ अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। पैन थोड़ा सा ऊंचा ही लेंगे क्योंकि इसमें हमें तीन लेयर्स लगानी होती हैं। अब इसमें बैटर जो कि हमने पालक प्यूरी से बनाया था उसे इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है और साथ में एक स्टैंड भी रख दिया है। इसे मैंने पहले से ही गर्म करके रखा है। अब इसमें हमने जो कंटेनर तैयार किया था उसे पाँच मिनट के लिए ढककर पकने के लिए रख देंगे। गैस को लो मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे। अब हम दूसरा बॉल ले लेते हैं और उसमें हमें क्योंकि कोई भी कलर नहीं डालना है, उसे वाइट ही रखना है। बैटर काफ़ी थिक है, थोड़ा सा पानी डालकर उसे बैलेंस कर लेंगे और उसके साथ ही इसमें वन थर्ड टी स्पून इनो और वन थर्ड टी स्पून ऑयल डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये बैटर भी हमारा थोड़ा लाइट हो गया है, एयरी हो गया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं और कढ़ाई चेक कर लेते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं। ये बैटर भी हमारा ऊपर से थोड़ा सिका हुआ लग रहा है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और इसके ऊपर हम जो वाइट बैटर है उसको डाल देंगे। इसे हम अच्छी तरह से इसके ऊपर फैलाते हुए डालेंगे, जिससे कंटेनर के ऊपर एक पतली सी लेयर बन जाएगी। और फिर से कढ़ाई में पाँच मिनट के लिए ढककर पकने के लिए रख देंगे। फ्लेम को अभी भी लो मीडियम ही रखेंगे। अब हम तीसरा बोल ले लेते हैं और उसमें हमने जो गाजर और बीटरूट की प्यूरी बनाई थी उसे थोड़ा-थोड़ा करके डाल देते हैं। पहली बार तो मैंने दो चम्मच प्यूरी ही डाली है और उसे चेक कर लिया है। अभी भी बैटर थोड़ा थिक लग रहा है। सारी की सारी प्यूरी इसमें मैं डाल देती हूँ और इसे बहुत अच्छी तरह से हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। अब इसमें हम वन थर्ड टी स्पून इनो और वन थर्ड टी स्पून ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब बैटर थोड़ा लाइट लगने लगा है, थोड़ा एयरी हो गया है। अब हम कढ़ाई में रखे हुए कंटेनर को चेक कर लेते हैं और उसे बाहर निकाल लेते हैं। अब ये हमारे रेड वाले बैटर को उसके ऊपर से डाल देंगे और अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड कर देंगे और इसे भी 10 मिनट के लिए कढ़ाई में ढककर पकने के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं टूथपिक की सहायता से। टूथपिक यदि क्लियर आ जाती है तो मतलब हमारा dhokla तैयार है। इसे हम दो तीन जगह से प्रिक करके चेक कर लेते हैं। dhokla तैयार है, इसे ठंडा करने रख देते हैं। अब हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे और एक चम्मच राई डाल देंगे, मस्टर्ड सीड, और पंद्रह से बीस कड़ी पत्ते डाल देंगे। ये अच्छी तरह से स्प्लटर करने लगे हैं।
इसकी स्प्लटरिंग थोड़ी सी कम हो गई है, अब हम गैस बंद कर देते हैं और इस तड़के को हम अपने ढोकले पर फैलाते हुए डाल देते हैं। इस ढोकले को हम पूरी तरह से ठंडा होने के बाद मनचाहे पीसेस में काट सकते हैं। dhokla बहुत ही स्पंजी और tasty लग रहा है। इसे आप किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकती हैं। सूजी को 10 मिनट का रेस्ट देना ज़रूरी है क्योंकि वह थोड़ा फूल जाती है। और जो बैटर हम बनाते हैं उसे हम थोड़ा सा गाढ़ा ही रखते हैं क्योंकि जब हम पालक और गाजर की प्यूरी इसमें डालते हैं तो वह थोड़ा सा पतला हो जाता है। dhokla पूरा ठंडा होने के बाद ही काटेंगे, नहीं तो उसके फाइन पीसेस नहीं बनेंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। See you next time.